फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे रेसिपीज़ का सबसे पहले अपडेट पाने के लिए बेल बटन दबाना ना भूलें।
हेलो फ्रेंड्स, Honey Ki Rasoi से आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही यूनिक और अमेजिंग टेस्ट वाली मटर और नारियल की बर्फ़ी लेकर आई हूँ। और इसे बनाना बहुत आसान है और अगर आप किसी को खिलाएंगे तो कोई नहीं मानेगा कि ये मटर से बनी है। इतना अमेजिंग और इतना यूनिक इसका टेस्ट होता है। इसे बनाने के लिए हम इसे उबलते हुए पानी में डालेंगे और 2 मिनट के लिए इसको बॉईल करेंगे और उसके बाद इसे छान कर ठंडा करके इसे पीस लेंगे। हमारे मटर रेडी हैं, इसे हम ड्रेन कर लेते हैं।
बॉईल किए हुए मटर हम मिक्सर जार में डालेंगे और इसे दरदरा पीस लेंगे। ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे मटर का पेस्ट बिल्कुल रेडी है। आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच देसी घी गरम करेंगे। जब घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हमने जो मटर का पेस्ट तैयार किया है वो पेस्ट इसमें डालेंगे और अच्छे से इसे भुनेंगे।
हमें मटर के पेस्ट को बीच-बीच में अच्छे से चलाते हुए भूनना है और इसे तब तक भुनना है जब तक कि इसमें जितना भी मॉइस्चर है वो मॉइस्चर ना ख़त्म हो जाए और हल्का सा ब्राउन कलर ना आने लगे। जैसे ही हल्का ब्राउन कलर आने लगेगा मतलब हमारा पेस्ट बिल्कुल भुनकर रेडी है। देखिए फ्रेंड्स, सारा मॉइस्चर अच्छे से सूख चुका है और हल्की सी ब्राउनिंग भी इसमें आने लगी है। हमारा पेस्ट रेडी है, हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और अब इसी सेम कढ़ाई में हम लोग अपनी जो चाशनी है शुगर सिरप वो हम इसमें बनाएंगे।
अब सेम उसी कढ़ाई में हम चीनी डालेंगे और उसमें थोड़ा सा पानी, मतलब जितनी चीनी है उसका 1/4 हम पानी डालेंगे और इसे अच्छे से पिघलाकर हम एक चाशनी रेडी करेंगे जिसमें हम अपना जो पेस्ट है मटर का वो डालेंगे। हमें इसे अच्छे से चलाते हुए बीच बीच में चलाते रहना है ताकि ये नीचे से चिपके ना, और करीब जैसे ही हमारे हाथ में चिपचिपाने लगे उस तरह की या एक तार की चाशनी हमें इसके तैयार करनी है। हमारी चाशनी ऑलमोस्ट रेडी हो गई है, देखिए काफ़ी रिड्यूस हो गई है। और हाँ जी, चाशनी रेडी है। अब हम इसमें अपना मटर का पेस्ट डाल देंगे और पेस्ट डालकर एक बार अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे बिल्कुल, जिससे पूरे जो लम्ब्स हैं इसके ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएं। और इसी स्टेज पे अब हम लोग इसमें मिल्क पाउडर डालेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप चाहें आप इसमें खोआ डाल सकते हैं, मेरे पास खोआ अवेलेबल नहीं था इसलिए मैंने यहाँ पर मिल्क पाउडर इस्तेमाल किया है। और मिल्क पाउडर डालकर हम एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि मिल्क पाउडर इसमें बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए।
और इसी में ही मैं आधा चम्मच इलायची का पाउडर भी डाल रही हूँ। इसे भी डालकर हम अच्छे से मिलाएंगे और इसे तब तक भुनेंगे जब तक कि अच्छा थिक ना हो जाए, गाढ़ा ना हो जाए।
देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से रिड्यूस हो गया है, काफ़ी थिक हो गई है इसकी कंसिस्टेंसी। अब हम इसमें जो हमारा नारियल का बूरा है, डेसिकेटेड कोकोनट, वो हम डालेंगे। आप लोग चाहें तो जो सूखा नारियल होता है उसको कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं, बट मैं हमेशा यही डालती हूँ और ये काफ़ी अच्छा टेस्ट भी देता है। आप देखेंगे जैसे ही हमने नारियल का बूरा डालेंगे तो इसकी कंसिस्टेंसी और थिक हो जाएगी और एकदम से साइड्स को छोड़ने लगेगा। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो बर्फ़ी का मिश्रण है काफ़ी थिक हो गया है, कितना अच्छे से देखिए ये साइड्स छोड़ने लगा है, बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। मतलब हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इस स्टेज पर ड्राई फ्रूट्स आप इसी में ही डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ, मैं ऊपर से गार्निश करती हूँ तब डालती हूँ। बस हमारा बैटर रेडी है, हम गैस बंद कर देते हैं। अब हम एक थाली को अच्छे से घी या तेल लगाकर चिकना कर लेंगे। अब हमारा तैयार जो matar ki barfi का मिश्रण है उसे हम थाली में डालेंगे और इसे ऊपर अच्छे से फ्लैट कर देंगे। अब अपनी जो आपकी तैयार बर्फ़ी है इस पर आप अपने मनचाहे ड्राई फ्रूट्स ऊपर से गार्निश कर सकते हैं। मैं यहाँ बादाम और पिस्ते की कतरन डाल रही हूँ। मैं इस पर थोड़ा सा नारियल का बूरा भी ऊपर से छिड़क दे रही हूँ, जिससे और भी फ्लेवर अच्छा आएगा। और अब हमें इसे सेट होने के लिए आधे से 1 घंटे के लिए रखना है। उसके बाद आप मनचाहे टुकड़ों में इसे काट सकते हैं। लीजिए फ्रेंड्स, मेरी झटपट तैयार होने वाली मटर और नारियल की बर्फ़ी बनकर बिल्कुल रेडी है। बहुत ही औसम इसका टेस्ट है, तो आप लोग भी इसे ज़रूर बनाइएगा। और अगर मेरी Recipe पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने अनुभव कमेंट्स में लिखें और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.